हेलो दोस्त, कैसे हैं आप लोग? यूपी वाले मुद्दे पे बात करने आया हूँ, यही आरिफ वाले मुद्दे पे। उसने बहुत भारी ब्लंडर गलती की, इंसानियत धर्म का जो उसने पालन कर दिया, एक घायल पक्षी को मानव सहायता किया, धर्म का पालन किया। वो कितने वर्षों से करता आ रहा था। पैर टूट गया था सारस का, पैर सही किया, कितना दिन सेवा किया, उसके साथ प्यार हो गया, वो भी प्यार करने लगी, दोनों अच्छे से रहने लगे। ये तो नहीं था कि वो जंगल से पकड़ के डायरेक्ट सारस को लेके आ गया था। और जब वो दुनिया के नज़र में आया, फेमस हो गया, तब उसकी सरकार की नज़र उस पर पड़ गई। वो भी अपोजिट डायरेक्शन से पड़ी। समझ तो रहे होंगे आप लोग। अब पता नहीं सरकार की नज़रों में खटक गया। पहले तो उसको दोनों को अलग किया गया। चलो यहाँ तक भी ठीक था कि वन अधिनियम का जो नियम है उन्नीस सौ बहत्तर के तहत ऐसे जीव को कोई पाल नहीं सकता, लेकिन वो भी डायरेक्ट पकड़ के पाल नहीं रहा था, वो घायल अवस्था में पड़ी मिली तो उसको सहायता किया और अपने पास रखा। लेकिन उसके बाद पांच पांच धाराओं में उसके ऊपर केस दर्ज कर दिया गया। वाह रे सुशासन, जवाब मांगा गया है उससे। पता नहीं कौन सा उन्नीस सौ बहत्तर में वन संरक्षण अधिनियम और एक उसके बाद दो हज़ार छः के तहत तरह तरह की धाराओं में नोटिस भेजा गया है। वाह, जब इस तरह से कानून अपना काम करेगा तो इंसानियत से अपने लोगों का भरोसा ही उठ जाएगा, कोई किसी को सहायता नहीं करेगा। वो भी बेजुबान पक्षी को किया था। मैं किसी सरकार का सपोर्ट या किसी का विरोध नहीं कर रहा हूँ, मैं बस अपना एक पक्ष रख रहा हूँ। तो मेरा सरकार से यही विनती है कि पक्षी तो चली गई कानपुर, और इसके ऊपर आरिफ को इनाम देकर और उसको प्रशंसा पत्र देकर सम्मानित किया जाए, ना कि उसके ऊपर किसी तरह का एफआईआर किया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।